प्रेंट्स वैलकम बैक टू अवर नियो व्लॉग और आप सभी कैसे हैं I hope आप सभी अच्छे होगी और मैं भी आप लगों की दुआउं से काफी अच्छी हूँ और अभी मैं हूँ कीचेन में और मैं कीचेन में क्या करी हूँ चले मैं आप लगों को दिखाती हूँ तो मेर यह मेरे पास कुछ कभले जू है PLASTICK की और मैं इसमें करूंगी क्यूंड कि अर्योग एसमें अड़ शंदा नहीं है तो इसमÈ मैं करूंगी हूँ था चले हैं फिर करते हैं उसमे मैं करते हैं और इसमें मैंने कर दिया है हूँ यह दो ही होल किये हैं क्योंकि इसमें और 121 क प्लास्टिक के गंळों में भर रही हूं मिट्टी क्योंकि मुझे लगाने प्लांट्स और मैं कॉन से प्लांट्स लगाऊंगी ये मैं आप लोगों से जरूर शेयर करूंगी लेकिन इसके लिए फ्रेंट्स आप लोगों को मेरे एक नए चैनल पर जाना पड़ेगा उसका न और फ्रेंट्स यहां पर छोटी कर रही है जाडू और अभी हो रहा है शाम का समय और यहां पर छोटी को परिशान कर रही है और वो जाडू करने नहीं दे रही है बाडी में और मम्मी तोड रही है टमाटर तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि हमारी यहाँ पर कितने सारे टमाटर हुआ है तो प्लीज आप लोग मेरे साथ में वीडियोस में कंटीनिव बने रहेगा और ये रही फ्रेंट्स मम्मी और मम्मी तोड रही है टमाटर और ये आप लोग देख सकते हैं कितने सारे टमाटर है और फ्रेंट्स ये वही पौधे हैं जो मैं क्रिसी विज्ञान केंदरे से ले कर आई थी और मम्मी इसे लगा रही थी इन पौधों को ये वही फ्रांट है जिनसे आज हमें टमाटर मिल रहा है और फ्रेंट्स यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि बहुत सारे टमाटर हुए हैं और मम्मी इसे वाश कर रही है और फ्रेंट्स आज मैं बनाने वाली हूँ दाल बाटी और जिसके लिए मैं आटा गुतने वाली हूँ और चलिए तो फिर मैं आटा निकाल लेती हूँ और मुझे आटा च्छानना है तो मैं आटा च्छान लेती हूँ और उसके बाद फिर मैं आप लोगों से मिलती हूँ और फ्रेंट्स यहाँ पर मैंने आटा च्छान लिया है और अब मैं आटा गुथूंगी इसमें मैंने नमक वाकिरा भी डाल दिया है और सिर्फ इसमें मैंने नमक डाला है झाल झाल और फ्रेंट्स अब मैं बना रही हूँ यहाँ पर आटी की गोल गोल लोई बना रही है और फ्रेंट्स अब यहाँ पर मैंने चड़ा दिया है ओवन में इसे पकाने के लिए और फ्रेंट्स यह पक चुका है और फ्रेंट्स यहाँ पर मैंने धनिया पत्ती काट लिया है और अब इसे में डालोंगी दाल में और दाल भी मेरी पक चुकी है और फ्रेंट्स यहाँ पर अब मुचुका है डिनर का समय तो हम जो अब डिनर कर रहे हैं और फ्रेंट्स यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि दीदी ओरियो को खिला रही है पेडिग्री क्योंकि हम जब इसे ऐसे ही देते हैं खाने को कुछ तो यह खाती नहीं है तो इसे खिलाना पड़ता है प्रेंट्स यहाँ पाने कि देख सकते हैं